हेलो दोस्तों, MRAC Technician में फिर से एक नए वीडियो के साथ आपका दोस्त अफजल आलम। आज का जो हमारा वीडियो है, इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं Capacitor के बारे में। हमारा एयर कंडीशनिंग सिस्टम में दो तरह के Capacitor यूज होते हैं, एक Running capacitor और दूसरा Starting capacitor. तो यहाँ पर हमने बहुत सारे Capacitor मल्टीपल रखे हुए हैं, कुछ खराब हैं और कुछ अच्छे हैं। तो हम आपको इसको, इसके बारे में बताने वाले हैं कि Running capacitor और Starting capacitor को कैसे पहचानेंगे कि कौन Running capacitor है और Starting capacitor है। सेकेंड, हमारा अगर खराब हो जाता है Capacitor तो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे कि ये हमारा Capacitor अच्छा नहीं है। तो उसके लिए हमारे पास एक multimeter चाहिए, जो multimeter के जरिए चेक करके दिखाएंगे आपको। और थर्ड हम, सेकेंड हम जो है, अगर multimeter हमारे पास नहीं है तो विदाउट multimeter के चेक करके दिखाएंगे कि हमारा Capacitor सही है या नहीं है। तो सबसे पहले हम Running capacitor और Starting capacitor में डिफरेंस जान लेते हैं। तो हमारा जो Running capacitor होता है, Running capacitor का क्या काम है कि Running capacitor सिस्टम में हमारा बनाए रखता है कंटिन्यूअसली, ये अपना एक्टिव मोड में रहता है अगर सिस्टम में लगा हुआ है तो। और Starting capacitor का जो काम है, ये सिर्फ और सिर्फ अपना जो सिस्टम है हमारा कंप्रेसर है या मोटर है, उसको सिर्फ और सिर्फ स्टार्ट करने का काम करता है। जैसे ही हमारा सिस्टम रन मोड में हो जाता है, उसके बाद Starting capacitor रिले के जरिए या दूसरा अपना जो है सेंट्रीफ्यूगल स्विच के जरिए जो है ये डीएक्टिव हो जाता है। ठीक है, तो हम ये डिफरेंस हम लोग जान गए। और दूसरा पहचानने का ये है वैल्यू इसका जो है माइक्रोफैराड में इसका मेजर किया जाता है Capacitor का। जैसा कि आप देख रहे हैं ये 80 म्यू एफ करके लिखा हुआ है, प्लस माइनस टेन परसेंट। तो इसका जो वैल्यू है ना रनिंग Starting capacitor का थोड़ा ज्यादा होता है Running capacitor के मुकाबले। आपको Running capacitor मोस्टली जो आपको है 50-60 एम एफ डी तक मिलेगा या 2.5 M F D, 3 M F D, इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। लेकिन Starting capacitor जो है ज्यादा वैल्यू को मिलेगा। देखिए एक और हमारे पास Starting capacitor है, ये जैसा कि आप देख रहे हैं ये हमारा 145 से लेकर के 174 म्यू एफ तक है, तो इसका वैल्यू ज्यादा है। और हमारे पास जो रनिंग कैपेसिटर, Running capacitor है ये देखिए 35 एम एफ डी है, प्लस 5 एम एफ डी वो फाइन कर दिया हुआ है, जो हमारा स्प्लिट विंडो में ज़्यादातर यूज होता है Running capacitor. ये हमारा कितना 50 एम एफ डी का है, जैसा कि आप देख रहे हैं 50 एम एफ डी का है। दूसरा ये जो है देख रहे हैं ना, मोटर स्टार्ट लिखा हुआ है, इसके ऊपर मोटर स्टार्ट लिखा हुआ है। इसका जो वैल्यू हमारा है 140 माइक्रोफैराड है, प्लस माइनस टेन परसेंट। एक चीज और कॉमन इसमें क्या है कि इसका जो है परसेंटेज जो है प्लस माइनस टेन परसेंट दिखाएगा, जो कि हमारा जो ये Capacitor Running capacitor है, Running capacitor का जो परसेंटेज है प्लस माइनस फाइव परसेंट दिखा रहा है, प्लस माइनस फाइव परसेंट दिखाएगा। और हमारा Starting capacitor का प्लस माइनस टेन परसेंट शो करेगा।
ठीक है। अब ये डिफरेंस हो गया। अब हम लोग जानेंगे इसको चेक कैसे करेंगे। तो multimeter से चेक करने के लिए ये हम आपके पास मल्टी सब multimeter में ये ऑप्शन नहीं होता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये multimeter ये ऑफ पोजीशन में आया और उसके बाद यहाँ पर जो है ना Capacitor का सिंबल बना हुआ है। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, Capacitor के मोड पे लेके आएंगे, ठीक है। और उसके बाद ये मेगा ओम्स में दिखा रहा है, ये एन एफ में आ गया, ठीक है। तो इसको अब हम लोग चेक करेंगे वैल्यू इसका। ये देखिए 50.3 माइक्रोफैराड दिखा रहा है। तो ये कितना एमएफडी का हमारा है, ये 50 एमएफडी का है। तो ये Capacitor हमारा जो है अच्छा है। दूसरा हम लोग देखेंगे, ये जीरो एल दिखा रहा है, मतलब ये Capacitor जो हमारा है ये सही नहीं है, ये Capacitor हमारा पुराना है और ये खराब है, जो कि यहाँ पर आप देख रहे हैं 46 माइक्रोफैराड का है, लेकिन इसमें कोई भी वैल्यू नहीं आ रहा है। सेकंड हम लोग चेक करते हैं, ये हमारा 35 आ रहा है। 35 इसमें देखते हैं कितना है, ये 35 एमएफडी का है और प्लस, प्लस 5 एमएफडी, तो फैन का भी देख लेते हैं। ये देखिए 4.97, मतलब that is okay और ठीक है। ये दूसरा हमारा ये जो है ये कितना शो कर रहा है देख लेते हैं। ये 130 शो कर रहा है, ये हमारा Starting capacitor है, ठीक है, Starting capacitor तो 130 शो कर रहा है, 140 इसका म्यू एफ दिया हुआ है माइक्रोफैराड, तो प्लस माइनस टेन परसेंट मतलब कि 10% नीचे जा ये सकता है। तो ये हमारा Capacitor यूज कर सकते हैं, ये हमारा सही है। अपना 2% 4% जिससे प्लस माइनस 5% उसका है ना, तो अगर 35 के जगह पे 30 शो हो रहा है तभी भी कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से आप multimeter के जरिए चेक कर सकते हैं। दूसरा, अगर आपके पास multimeter नहीं है तब हम लोग को क्या चाहिए, पावर सप्लाई चाहिए, न्यूट्रल और फेज चाहिए। उसके लिए क्या करना होगा अभी हम आपको दिखाते हैं लाइव वीडियो में। और इसके लिए जब भी आप टेस्ट करें तो बहुत सेफ्टी से क्या अपना टेस्ट करने का, समझ गए ना, सेफ्टी बहुत जरूरी है। जब आप पावर से चेक करेंगे तो आप ये दोनों पॉइंट को, ये दोनों पैरेलल लाइन को एक दूसरे पे टच करेंगे, ठीक है, सिर्फ एक दूसरे पर टच करके हटा लेना है। जैसे ही मतलब जस्ट सेकंड में इसको हटा लेना है सप्लाई मिलने के बाद। उसके बाद क्या होता है, ये हमारा Capacitor एक्टिव मोड में हो जाता है और फिर हम लोग उसको एक स्क्रू ड्राइवर आपके पास होना चाहिए, उससे हम लोग शॉर्ट करेंगे। अगर उसके अंदर से साउंड अच्छा आता है, मतलब ज़्यादा तेज साउंड आता है तो वो हमारा सही है, लेकिन अगर साउंड नहीं आएगा तो समझिए वो सही नहीं है। तो अभी हम सबसे पहले हम पावर सप्लाई इसमें डाल के थोड़ा सेफ्टी से करने का, थोड़ा शॉर्ट करेगा। ओके, ये हमारा एक्टिव हो गया। अभी स्विच ऑफ कर लेते हैं। अब उसके बाद हम ये आपस में इसको शॉर्ट करेंगे, ठीक है ना। ये देखें आप ना, ये पूरा कस के साउंड आया, इसका मतलब कि ये हमारा कैपेसिटर अच्छा है। ये हमारा तेज साउंड आ रहा था, यहाँ पर देख रहे हैं ना, ये दो को हम शॉर्ट करेंगे आपस में, तो हमारे पास न्यूट्रल फेज चाहिए, ये टच कराएं। ओके, ये हमारा एक्टिव हो गया। अभी हम एक स्क्रू ड्राइवर लेकर के आपस में इसको शॉर्ट करेंगे। हमारा इस तरह से आप जो है चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से आप, अगर आपके पास multimeter नहीं है तो आप इसके जरिए चेक कर सकते हैं। जिसमें आपका खराब रहेगा उसका वैल्यू बहुत कम स्पार्क आएगा आपको, जब आप उसको शॉर्ट करेंगे तो बहुत कम स्पार्क आएगा। और जिसका अंदर ये रहेगा अपना परफेक्ट एमएफडी रहेगा उसके अंदर, वो आपका जो है तेज साउंड आएगा। तो इस तरह से आप एक एक करके चेक कर सकते हैं। दूसरा ये दोनों का डिफरेंस आपको हम बता दिया। तो ये था आज का टॉपिक। और कभी भी सेफ्टी से थोड़ा काम करें, और अगर जिसमें अगर जो पूरा खराब रहेगा ना तो उसमें आपको कुछ वैल्यू ही नहीं आएगा, रीडिंग शो नहीं करेगा। जैसा कि आपको जीरो दिखा रहा था ना, वो इस तरह से रीडिंग शो करेगा। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं किसी दूसरे टॉपिक के साथ। अपना ख्याल रखें।